पूरे एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति mukesh ambani और दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति Elon musk में कंपटीशन स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन और डायरेक्टर mukesh ambani अब सैटेलाइट इंटरनेट मार्केट में एंटर कर चुके हैं, जबकि इस फील्ड के हीरो सिर्फ Elon musk थे। Elon musk की Starlink इंटरनेट सर्विस कंपनी अब तक इस एरिया को कवर कर रही थी। रिसेंटली आपने देखा होगा कि जब हमारे prime minister Modi America visit पर गए थे, तब वो Elon musk से मिले थे और टेस्ला के फैक्ट्री को भारत में स्टेब्लिश करने के लिए आमंत्रित किया था। और Elon musk ने भी कहा था कि टेस्ला जल्दी भारत में आएगा। Elon musk टेस्ला के साथ साथ Starlink इंटरनेट सर्विस को भी भारत में लाना चाहते थे, लेकिन अब mukesh ambani भी इस फील्ड में एंटर कर रहे हैं, जो कि Elon musk के Starlink कंपनी को सीधा टक्कर देगा। तो आज के इस वीडियो में हम इसी अपडेट के बारे में जानेंगे कि mukesh ambani की jio ने जो jio space fibre का अनाउंस किया है वो क्या है, इससे भारत को क्या फायदा होगा और ये कैसे Elon musk की Starlink कंपनी को टक्कर देगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं All India Affairs. दरअसल दोस्तों, jio space fibre भारत की पहली गीगा फाइबर सर्विस है। आज भारत के जिस कोने में jio का इंटरनेट नहीं पहुंच पा रहा है, mukesh ambani के इस टेक्नोलॉजी की वजह से उस एरिया में भी jio का इंटरनेट पहुंचेगा, वो भी बिना टावर के, जिसकी स्पीड हमारे इंटरनेट की स्पीड से सौ गुना ज्यादा होगी। इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 के इवेंट में रिलायंस ने jio space fibre इंटरनेट की झलक दिखाई थी। jio space fibre एक satelite based giga fibre technology है, जो सुनसान से सुनसान पहाड़ी वाले रिमोट एरिया में भी इंटरनेट पहुंचाएगा। भारत का ऐसा ऐसा एरिया जहां पर jio फाइबर के केबल को पहुंचाना इम्पॉसिबल है, उस एरिया में भी jio space fibre से इंटरनेट प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ आपको बताते चले कि इस रेस में mukesh ambani अकेले नहीं है, बल्कि Elon musk की Starlink कंपनी और भारत की एयरटेल कंपनी भी इस टेक्नोलॉजी पर काम कर रही है। हाँ, ये चीज सच है कि Elon musk ने पहले ही इस टेक्नोलॉजी को हकीकत में बदल दिया है और अमेरिका के लोगों को इसका फायदा हो रहा है। और अब Elon musk इस टेक्नोलॉजी को भारत में भी लाना चाहते थे, लेकिन उनके आने से पहले ही भारत की रिलायंस इंडस्ट्री ने jio space fibre launch कर दिया है और भारत के चार रिमोट प्लेस में इसका टेस्टिंग किया जा चुका है। ये चार जगह है गुजरात के गिर में, छत्तीसगढ़ में कोरबा, उड़ीसा में बाबा रंगपुर और असम में जोरहाट। चलिए अब आपको बताते हैं कि ये टेक्नोलॉजी यानी कि jio space fibre बिना टावर के, बिना फाइबर केबल के इंटरनेट कैसे प्रोवाइड करेगा। गाइस, आपने कभी देखा होगा गांव और शहरों में बड़ी-बड़ी मशीनों के जरिए सड़क के किनारे एक लंबा छेद किया जाता था और मोटी-मोटी वायर को पार किया जाता था। आपको बता दें कि ये कुछ और नहीं बल्कि इंटरनेट केबल है, लेकिन इस नए टेक्नोलॉजी के आने से अब ये सारे काम बंद हो जाएंगे। डायरेक्ट सैटेलाइट से इंटरनेट प्रोवाइड किया जाएगा। इसके लिए ना तो टावर चाहिए और ना ही वाईफाई के लिए वायर। ये टेक्नोलॉजी रेडियो वेव का यूज करती है इंटरनेट को प्रोवाइड कराने के लिए, जो कि एक मॉडम से कनेक्ट होता है। गाइस, इस टेक्नोलॉजी की स्पीड आपको हैरान कर देगी। आपने आज तक अपने फोन में दस M B P S, बीस M B P S, चालीस M B P S, पचास एम बी पी एस, हो सकता है कि आप में से किसी ने सौ M B P S per second internet speed data का यूज किया होगा। लेकिन गाइस, आपको बता दें कि इस टेक्नोलॉजी के सामने ये कुछ भी नहीं है, क्योंकि jio space fibre की कैपेसिटी बताई जा रही है एक जीबी पर सेकेंड। जी हाँ दोस्तों, मतलब कि पलक झपकते ही एक जीबी की मूवी डाउनलोड। कंपनी का कहना है कि इस टेक्नोलॉजी से 45 करोड़ लोगों को फायदा होगा। आपके मन में अभी भी एक सवाल होगा कि रेडियो वेव का यूज करके इंटरनेट कैसे प्रोवाइड किया जाएगा। तो गाइस, इसके लिए आपको जाना होगा नाइन्टीज में। पुराने टाइम में आपने देखा होगा कि टीवी को चलाने के लिए डीटीएच आता था और उसमें एक अंटीना लगा होता था और अंटीना को हिला हिला करके हम लोग टीवी देखा करते थे। ये टेक्नोलॉजी भी कुछ ऐसा ही वर्क करेगा।
जो भी व्यक्ति इस टेक्नोलॉजी से इंटरनेट यूज करना चाहेगा उसे अपने घरों पर एक रिसीवर इंस्टॉल करना होगा जो सैटेलाइट से आने वाले रेडियो वेव को कैप्चर करेगा। इस टेक्नोलॉजी को बनाने में लक्समबर्ग भारत की मदद कर रहा है। रिलायंस jio ने एस के साथ पार्टनरशिप की है। S medium earth orbit satellite technology के लिए दुनिया भर में जानी जाती है। इस टेक्नोलॉजी के आने से लोगों की जिंदगी और भी आसान हो जाएगी। मैं आपको इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देता हूँ। अभी इजराइल और हमास में वॉर चल रहा है और इजराइल ने गाजा के इंटरनेट को बंद कर दिया है। ऐसे में Elon musk की जो starlink कंपनी है वो गाजा के लोगों को इंटरनेट प्रोवाइड करा रही है अपने सैटेलाइट के जरिए। तो गाइस आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर ये टेक्नोलॉजी भारत ने तैयार कर लिया तो भारत अपने देश के साथ साथ दूसरे देशों को भी मदद कर सकता है। और अगर हमारे आसपास के देशों में कुछ ऐसा होता है या हमारे देश में ही कुछ ऐसा होता है कि वहाँ पर इंटरनेट को बंद करना पड़े, तो ऐसे केस में हम इस टेक्नोलॉजी का यूज करके उस पार्टिकुलर एरिया में इंटरनेट प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन इस टेक्नोलॉजी के आने से ये संभव हो पाएगा और ये टेक्नोलॉजी भारत सरकार के डिजिटल इंडिया के सपने को साकार करेगा। अब आपके मन में एक और सवाल होगा, जब ये इंटरनेट लोगों तक पहुंचाएगा तो ये और भी महंगा होगा क्योंकि सैटेलाइट भेजने और बनाने में खर्च भी बहुत आता है। तो गाइस आपको बता दें कि jio ने संकेत दिया है कि ये इंटरनेट सेवा पहले के मुकाबले सस्ता हो सकता है और क्वालिटी में पहले से भी अच्छा होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया एक जीबी पर सेकेंड। यहाँ आपको बता दें गाइस कि ये भारत की पहली गीगाबिट सैटेलाइट कनेक्टिविटी होगी जिसे Elon musk के starlink का डायरेक्ट कॉम्पिटिटर माना जा रहा है। Elon musk काफी समय से starlink को भारत में लॉन्च करना चाहते थे। उनको उम्मीद था कि जब वो भारत में एंटर करेंगे तो वो भारत के बड़े बाजार पर कब्जा कर लेंगे, लेकिन mukesh ambani के साथ साथ भारत के कई दिग्गज टेलीकॉम इंडस्ट्री के मालिक ऐसा नहीं होने देना चाहते हैं और इसीलिए अब वो खुद इस फील्ड में आ रहे हैं। और सबसे पहले mukesh ambani इस फील्ड में कूद पड़े हैं। गाइस आप सभी को पता है कि jio और एयरटेल भारत की दो बड़ी टेलीकॉम कंपनी है और वो दोनों नहीं चाहती है कि Elon musk की starlink कंपनी भारत आए और इसीलिए दोनों कंपनी भारत में सैटेलाइट इंडस्ट्री में बड़ा इन्वेस्ट कर रही है। इस टॉपिक पर अगर मैं अपनी राय दूं तो गाइस मुझे ऐसा लगता है कि इस ट्रेड वॉर की वजह से भारत के लोगों को काफी फायदा होने वाला है। अगर गलती से भी Elon musk की starlink कंपनी भारत में एंटर कर जाती है तो इंटरनेट की जो प्राइस होगी वो काफ़ी कम हो जाएगी, क्योंकि सभी कंपनी में कंपटीशन स्टार्ट हो जाएगा और वो ज़्यादा से ज़्यादा फायदा और छूट देंगे लोगों को ताकि लोग उनके इंटरनेट का यूज करें। लेकिन ये तो हुई जनता के फायदे की बात। अब इसका एक डिसएडवांटेज भी है कि Elon musk की starlink या टेस्ला भारत में एंटर करती है तो वो हमारे देश की पूरी जीडीपी का एक बड़ा हिस्सा अपने देश लेकर चला जाएंगे। और अगर भारतीय कंपनियां इस तरह की टेक्नोलॉजी लाती है और Elon musk को भारत में एंटर करने नहीं देती है तो भारत के लोग जितना पैसा इंटरनेट में खर्च करते हैं वो सारा पैसा भारत में ही रह जाएगा और हमारे देश की जीडीपी बढ़ेगी और देश ग्रो करेगा। तो गाइस ये तो मेरी राय थी, अब मैं आपके राय के बारे में जानना चाहता हूँ। आपको क्या लगता है, क्या Elon musk की एंट्री भारत में होनी चाहिए या भारतीय कंपनी को भारत में लोगों को कम प्राइस में इंटरनेट प्रोवाइड कराना चाहिए? आप अपने राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। I hope कि गाइस आप इन सारी चीज़ों को समझ पाए होंगे। Now thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।